हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल Tak Warriors पर। दोस्तों बहुत दिनों के बाद Asrb Ao और Fao के लिए वीडियो लेकर आया दोस्तों। जैसा कि आप सभी को पता था, पता है कि घर में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी, इस वजह से Asrb Ao के लिए वीडियोस नहीं आ रही थी। अब रेगुलर Asrb Ao को लेकर और Fao को लेकर मैं अपडेट देता रहूँगा। दोस्तों हम आज इस वीडियो सेशन में बात करेंगे एस Asrb में आप सभी कितना स्कोर करने पर सेफ रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मैं यहाँ पर बात करूँगा ओनली सेफ स्कोर की, कितना रहने पर आप टीयर टू में जा सकते हैं। दोस्तों यहाँ कट ऑफ की बात नहीं होने वाली है। आप आज हम बात करेंगे सेफ स्कोर की, कितना आप यदि कर सक कर लेते हैं तो आप आराम से टीयर टू में जा सकते हैं। तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। और यदि आपने टीयर वन दोस्तों क्वालिफाई कर लिया और टीयर टू के बारे में बात करेंगे तो टीयर टू के बारे में यदि आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना होगा दोस्तों तो हमारे WhatsApp number nine eight three eight eight four five seven four two पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना है तो। तो दोस्तों आपका सभी को पता है यहाँ पे चार सेक्शन आप सभी के सामने अवेलेबल हैं। सेक्शन ए में आप सभी के फिफ्टी क्वेश्चन जीके के हैं, जनरल इंटेलिजेंस है, रीजनिंग एबिलिटी है, अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी है और उसके साथ लैंग्वेज कंप्रीहेंशन हिंदी और इंग्लिश का। यहाँ पर दोस्तों जो हमारे पेड बैचेज है सबको पूरा का पूरा मटेरियल मैं दे चुका हूँ, पहले ही टेस्ट सीरीज भी दे दिया था सौ, और जो भी अगर मेहनत से किए होंगे तो आराम से उनका एग्जाम जाने वाला है, ठीक है। और यदि आपको फिर भी जो भी हमारे पेड बैचेज हैं या फिर आप फ्री से पढ़ रहे हैं तो कोई भी क्वेरी होगी तो आप हमें ज़रूर बताइएगा। अभी मैं बता रहा हूँ कितना सेफ स्कोर आपको करना होगा, यहाँ देख लेते हैं। Each wrong answer will attract a penalty of one by third, यानी कि वन बाई थर्ड की दोस्तों क्या हम माइनस मार्किंग है। यदि आप तीन क्वेश्चन गलत करते हैं तो वन वन यहाँ पे वन मार्क क्या होता है डिडक्ट हो जाएगा, यानी कि कट जाएगा। और ये क्वालिफाइंग नेचर का है। जी हाँ दोस्तों, ये किस नेचर का है, क्वालिफाइंग नेचर का। इसके मार्क्स आपके जुड़ने वाले नहीं है, ठीक है ना। This paper will be qualifying in nature and marks score in it will not be carried forward, यानी कि इसके जो मार्क्स होंगे ना वो आगे नहीं जाने वाले हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे जीके में आप कम से कम दोस्तों आप टारगेट लेकर चलिएगा फोर्टी का, कितने का, फोर्टी का। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में आराम से दोस्तों आप फोर्टी टू फोर्टी थ्री कर सकते हैं, ठीक है ना। और अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी से भी आप फोर्टी फाइव कर सकते हैं। हाँ, दो चार क्वेश्चन इधर उधर होगा तो कोई दिक्कत नहीं। इंग्लिश या हिंदी से मान लीजिए आप फोर्टी ही करते हैं। तो दोस्तों यदि हम ओवरऑल जोड़ते हैं तो आपके सामने ओवरऑल जो मार्क हो गए दोस्तों वन सिक्सटी सेवन हो गए। कितने हो गए ओवरऑल यदि हम जोड़ते हैं दोस्तों तो कितने हो गए वन सिक्सटी सेवन, यानी कि दो सौ में से यदि आपका वन सिक्सटी आ रहा, वन सिक्सटी सेवन आ रहा, मैं यहीं पे कह दे रहा हूँ दोस्तों, अगर आपका वन सिक्सटी सेवन से प्लस यदि आपके मार्क है तो आप आराम से टीयर टू की तैयारी में जुट सकते हैं, ठीक है ना। अब बहुत सारे कैंडिडेट सोचेंगे सर आप ये वन सिक्सटी सेवन क्या बता रहे हैं।
दोस्तों ये 100% सेफ स्कोर है 167। यदि आप इसे एबव जाते हैं तो टीयर 2 की तैयारी आप शुरू कर दीजिएगा। लेकिन यदि पेपर का लेवल हल्का सा भी टफ बनता है, यानी कि मॉडरेट लेवल का होता है, तो यदि मॉडरेट लेवल का पेपर होता है दोस्तों तो आप 150 प्लस भी करके आएंगे तो भी आपके चांसेस है टीयर 2 में जाने के। ठीक है दोस्तों, तो आप प्रयास करिएगा हर एक सेक्शन में कम से कम 40 क्वेश्चन करेक्ट करने का। कितना? 40 क्वेश्चन आप प्रयास करिएगा कि आप सभी के क्या रहे, कम से कम एटलीस्ट 40 क्वेश्चन आपके सही रहे। यदि आप 40 क्वेश्चन करेंगे तब भी 40 इंटू फोर्टी वन सिक्सटी हो जाएगा, आराम से टीयर 2 के लिए यहाँ पर क्वालिफाई कर जाएंगे। टीयर 2 डिस्क्रिप्टिव एग्जाम है दोस्तों, तो जिन भी दोस्तों को डिस्क्रिप्टिव एग्जाम की तैयारी करनी है, पूरा का पूरा ये पूरा मटेरियल चाहिए पीडीएफ, ठीक है ना, वो हमारे व्हाट्सअप नंबर 9838845742 पर कॉन्टेक्ट कर लेगा, उसको मैं मटेरियल प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है ना। उसके चार्जेस क्या होंगे वहीं पर मैं आप सभी को बता दूंगा। तो आप लोग प्रयास करिए अधिकतम कि 150 प्लस आप बनाइए, ठीक है ना। यदि मॉडरेट और हाई लेवल का पेपर आता है तो, और इजी लेवल का हल्का सा भी इजी आता है तो 167 प्लस लेकर चलिए। मतलब पेपर कैसा भी हो आपको 150 से नीचे नहीं लाना है, नहीं तो आप बेहिचक आराम से बाहर हो जाएंगे, ठीक है। बाकी आपकी क्या राय है, कितना सेफ स्कोर का हो सकता है टीयर 1 में, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और करंट अफेयर आपको कहाँ से कहाँ तक पढ़ के आना है, एटलीस्ट लास्ट 4 मंथ के करंट अफेयर आप तो कवर कर लीजिए। कितने? लास्ट 4 मंथ के करंट अफेयर कवर कर लीजिएगा दोस्तों। जीके में स्टेटिक जीके पर फोकस कर लीजिएगा। और मैथ्स की बात करेंगे तो आपका simplification, time and work पर percentage, profit loss, SICI, यहाँ से क्वेश्चन कवर अप करना है। और उसके बाद रीजनिंग से आप सभी को बताया गया था कि यहाँ पे नंबर एनालॉगी से, ठीक है दोस्तों, फिगर, फिगर से आपको क्वेश्चन सेट करना है। इस तरीके से क्वेश्चन को आपको देखकर यहाँ पर चलना है, ठीक है ना। तो बाकी चीज़ें हैं। और इंग्लिश में आप सभी को देखना क्या है, इंग्लिश में दोस्तों आप सभी को देखना क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा आप एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट पर और नाउन टू इंटरजेक्शन थोड़ा सा पढ़कर, ताकि किसी भी तरह का दोस्तों कोई भी दिक्कत आप सभी के सामने ना आए। इंग्लिश में एक बार फिर बता दें, वीडियो को थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गई तो उसके लिए सॉरी दोस्तों। इंग्लिश में आपको आराम से नाउन टू इंटरजेक्शन पढ़कर जाना है, ठीक है ना। कहाँ से कहाँ तक, noun to interjection cover up करना है, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस के साथ साथ direct and indirect cover up करना है, ठीक दोस्तों। और उसके साथ साथ ओकैब आपको देख कर जाना है। ओकैब की जो पीडीएफ मैंने पेड वालों को दे रखी है वो जरूर पढ़ लीजिएगा, एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। सिनोनिम हो गई, एंटोनिम हो गया, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया, और उसके साथ साथ ईडियम फ्रेजेज हो गए। ये सब आप जरूर देख कर जाइएगा, एग्जाम में आप सभी के पूछेगा। और हिंदी का पी पीडीएफ मैंने अलग से प्रोवाइड कराया था, तो जो भी बच्चे हिंदी के हैं वो अपना ज़रूर देख लेंगे, ठीक है ना। कोई भी क्वेरी के लिए आप हमें हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।